हेलो दोस्तों, आज के दिन की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। दोस्तों, मैं आपका थैंक्स करना चाहूँगा कि मुझे आप ही की वजह से बहुत से उत्सवों के बारे में पता लगता है। जैसे भारतवर्ष में आदिवासी दिवस भी मनाया जाता है, 9 अगस्त को इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है। और इस दिन पर भी आपको बोलना आना चाहिए, क्योंकि भारत में अभी 10 करोड़ के करीब आदिवासी हैं। तो आपको अगर भाषण देना है तो दीजिए भाषण, आदिवासियों के बारे में पढ़िए, रियल में वो भारत के स्वदेशी हैं, मूल निवासी हैं। शुरुआत कीजिए, प्रकृति की रक्षा करने वाला धरती पर जीव अविनाशी है, शुक्र मनाता है हर पल सृष्टि का, ये भारत का आदिवासी है। सबसे पहले आप सभी को विश्व आदिवासी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज के कार्यक्रम में विराजमान माननीय मुख्य अतिथि महोदय, अति विशिष्ट अतिथि, विशिष्ट अतिथि एवं उपस्थित गणमान्य लोगों और आदिवासी समुदाय के माननीय श्रोताओं का अभिनंदन करता हूं। आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ बयासी में संयुक्त राष्ट्र संघ ने आदिवासी दिवस घोषित किया था, जो उन्नीस सौ चौरानवे से पूरे विश्व में मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र की घोषणा के अनुसार यह हर वर्ष 9 अगस्त को मनाया जाता है, जिसमें हमारे आदिवासियों की संस्कृति, रहन-सहन, जीवन यापन को लेकर कार्यक्रम होते हैं। आदि का अर्थ है प्राचीन, यानी आदिवासी ही वास्तव में देश का मूल निवासी है। आपस में हमेशा मिलकर रहना मूलवासियों ने हमें सिखाया है। वनों पर्वतों को बचा करके धरती को स्वर्ग बनाया है। आदिवासी लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं। अगर आज हमारे जंगलों, पहाड़ों, प्राकृतिक संपदा की रक्षा की बात आए तो हमारे ये मूल निवासी प्रकृति के रक्षक हैं। अगर धरती को बचाना है तो इनका जीवन अपनाना होगा। अगर धरती को बचाना है तो इनका जीवन अपनाना होगा। या तो हम जंगलों में बस जाएं या इनको साथ बसाना होगा। 9 अगस्त आदिवासी दिवस पर हमें यह प्रेरणा लेनी होगी कि हम सभी प्रकृति की रक्षा करें। जिस तरह से आदिवासी लोग प्रकृति, पर्वतों, पहाड़ों और इस सृष्टि की पूजा करते हैं, सभी को इनके प्रकृति प्रेम को अपनाना होगा। आज देश में लगभग 10 करोड़ के करीब ये स्वदेशी लोग हैं, जिन्हें सरकार की समुचित सुविधाएं नहीं मिल पाती। अपने अधिकारों के प्रति जागरूकता की कमी का कारण इनकी अनपढ़ता भी है। इसलिए आज हम लोग संकल्प लें कि ज़्यादा से ज़्यादा इनके अंदर शिक्षा का प्रचार करें, इनके बच्चों को शिक्षित करने का प्रयास करें, ताकि इनको उपेक्षा और बाल मजदूरी के अभिशाप से बचाया जा सके। जिंदगी को और भी जिंदा बनाएंगे हम, कलम से खून का रिश्ता निभाएंगे। ताज और मीनार किस काम के, सबसे पहले हम आदमी का घर बनाएंगे। महाभारत काल में एकलव्य जैसे धनुर्धारी हुए, तीरंदाजी लगाना, अन्य भी कई अनोखे हुनर इनकी वंश परंपरा रही है, जिसमें महान एकलव्य का नाम जुड़ता है, जिसने एक सच्चे शिष्य की मर्यादा को निभाया और गुरु द्रोण को दक्षिणा के रूप में अपना अंगूठा भेंट किया। जीवन में कठिनाइयाँ होते हुए भी अपनी धुन में खुशी के गीत गाते हैं। ये उस कौम के लोग हैं दोस्तों जो गुरु की तस्वीर से हुनर सीख जाते हैं। आज हम सभी संकल्प लें कि आदिवासियों का जीवन फले फूले, इन्हें बेहतर से बेहतर सुविधाएं मिले, इनकी तरह हम भी सृष्टि और प्रकृति की पूजा करें और धरती को बचाएं। तो दोस्तों इस तरह से भाषण दीजिए, बहुत सी बातें आप खुद भी इसमें ऐड कर सकते हैं। आदिवासी लोग ही अगर भाषण देना चाहते हैं अपने बारे में तो थोड़ा सा इसमें चेंज कर सकते हैं, अपने बारे में कुछ गौरव की बातें बोल सकते हैं। सीखते रहिए स्वामी जी यूट्यूब चैनल पर, प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए दोस्तों। और किसी भी भाषण की स्क्रिप्ट लेने के लिए, मंच संचालन की स्क्रिप्ट चाहिए, मंच पर बोलने से आपको डर लगता है तो दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट करें। धन्यवाद।